Hello friends, welcome to YouTube channel Munni Das. तो आज के video में हम बात करने वाले हैं Angel one की GTT Order के बारे में। तो Angel one में और भी बहुत सारे ऑर्डर्स होते हैं, जैसे कि रोबो ऑर्डर, Stoploss Order. तो इन सारे ऑर्डर्स को मैंने कई video में ऑलरेडी कवर किया है। तो अगर आपको इन सारे ऑर्डर्स के बारे में जानना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं लिंक दे दूंगी, उस लिंक के माध्यम से आप उस video को देख सकते हो। तो आज के video में मैं आपको GTT Order लगा के भी दिखाऊंगी, लेकिन उसके पहले हम ये जानते हैं कि GTT Order होते क्या है और GTT Order आप कहाँ यूज़ कर सकते हो, कहाँ यूज़ नहीं कर सकते हो। तो GTT Order मतलब ये है Good till trigger, और ये जो GTT Order है आप higher price and lower price दोनों में आप यूज़ कर सकते हो। तो मान लो अभी SBI bank का शेयर प्राइस 572 पे चल रहा है, आप चाहते हो कि मार्केट और थोड़ा नीचे आए, शेयर प्राइस और थोड़ा नीचे आए, 570 पे आए, तब आप बाई करना चाहते हो तो आप उसी प्राइस में GTT Order को यूज़ कर सकते हो। या फिर आप चाहते हो कि 575 पे ब्रेकआउट लेवल है, उसी प्राइस ब्रेकआउट होने के बाद आप बाई करना चाहते हो तो भी आप 575 पे GTT Order को यूज़ कर सकते हो, क्योंकि मार्केट आवर्स के टाइम ज़्यादातर लोग अपने काम पे बिजी होते हैं। तो अगर आप GTT Order लगा के छोड़ देते हो तो जब भी आपका शेयर प्राइस आपके बाइंग प्राइस में आएगा तभी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूटेड हो जाएगा, जो कि बहुत अच्छे होता है। जो लोग सर्विस करते हैं, कोई सेक्टर्स में जॉब करते हैं, उन लोगों के लिए ये GTT Order बहुत काम के होते हैं। और ये जो GTT Order है ये एक साल के लिए वैलिड होते हैं। तो GTT Order आप बाय एंड सेल दोनों में लगा सकते हो। और ये जो GTT Order है आप कैश मार्केट में भी यूज़ कर सकते हो एंड फ्यूचर एंड ऑप्शन में भी यूज़ कर सकते हो। प्रॉब्लम ये है कि GTT Order only for आप डिलीवरी ट्रेड में यूज़ कर सकते हो, इंट्राडे में आप यूज़ नहीं कर सकते हो। और दिन में आप कभी भी GTT Order को लगा सकते हो, लेकिन आपका जो ऑर्डर एग्जीक्यूटेड होगा मार्केट आवर्स पे होगा। ये नॉर्मल सी बात है, क्योंकि मार्केट आवर्स पे ही शेयर का प्राइस अप एंड डाउन होता है एंड उसी टाइम अगर आपके बाइंग प्राइस के पास आ जाता है तभी आपका ऑर्डर एग्जीक्यूटेड होगा। लेकिन GTT Order को आप कभी भी लगा के रख सकते हो, ठीक है। और GTT Order लगाने के टाइम आपके अकाउंट में अगर जीरो बैलेंस रहता है demate account में, फिर भी आप GTT Order को लगा सकते हो। लेकिन GTT Order जब आपके बाइंग प्राइस के पास आ जाएगा उसी टाइम आपके demate account में पैसा होना चाहिए। तो चलिए अभी हम मोबाइल स्क्रीन में चलते हैं एंड देखते हैं कि GTT Order को कैसे आप लगा सकते हो। और video अगर आपको थोड़ा भी पसंद आता है तो video को लाइक जरूर कीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से मुझे आप लोगों के लिए video बनाने में बहुत मोटिवेटेड मिलते हैं। और चैनल में नए हो तो please subscribe my channel and hit the bell icon.
तो जैसे कि आप देख सकते हो अभी हम Angel one के होम पेज में हैं, तो आपको थोड़े नीचे स्क्रॉल करना है एंड इधर से ऑप्शन आ गया है GTT का, तो सिंपली आपको GTT के ऊपर क्लिक करना है। एंड इधर आप देख सकते हो understanding GTT, how it works, GTT product types, ये आपको पढ़ के GTT को समझना है।
एंड इधर से आप देख सकते हो नीचे क्रिएट जीटीटी है, तो क्रिएट जीटीटी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आप जिस भी शेयर्स या फिर फ्यूचर एंड ऑप्शंस के ऊपर GTT Order लगाना चाहते हो ये आप सर्च कीजिएगा। तो मैं एसबीआई बैंक के शेयर्स के ऊपर GTT Order लगाना चाहती हूँ, तो मैं इधर एसबीआई को सिलेक्ट करूँगी। एंड उसके बाद आपके सामने ऑप्शन आ जाता है, ये एनएसई एंड बीएसई दोनों एक्सचेंज में लिस्टेड है, तो किसी को भी आप सिलेक्ट कीजिए। तो मैं सिंपली इस एनएसई वाला को सिलेक्ट करती हूँ। तो सिंपली हम इसको क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपके सामने बाय एंड सेल का ऑप्शन आ जाता है, तो आप इस बाई ऑप्शन के ऊपर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद आपके सामने ये ऑप्शन आ जाता है, ठीक है। और ऊपर में आपको ये देखना है कि आपके जो ये ऑर्डर है डिलीवरी सिलेक्ट किया हुआ कि नहीं। अगर आप इंट्राडे सिलेक्ट करते हो तो क्रिएट जीटीटी वाला ऑप्शन नहीं आएगा, ठीक है। एंड उसके बाद आपको नंबर ऑफ शेयर्स एंटर करना है। तो इधर से आप देख सकते हो क्रिएट जीटीटी का ऑप्शन आ गया है। तो इधर से आप क्या कर सकते हो, आप क्रिएट GTT Order को लगा सकते हो। तो ये एक प्रोसेस हो गया और एक प्रोसेस मैं आपको करके दिखाती हूँ। तो सिंपली आपको वॉच लिस्ट में चले जाना है एंड वॉच लिस्ट में हम उन सारे शेयर्स को रखते हैं जिस भी शेयर्स के प्राइस हमें देखना होता है, ठीक है। तो सिंपली हम फिर से एसबीआई बैंक के शेयर्स को इधर क्लिक करते हैं एंड इधर बाई एंड सेल का ऑप्शन आ गया है। तो हम सिंपली इस बाई ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं एंड क्लिक करने के बाद आप देख सकते हो ऐसे अगर आप करोगे तो आपके सामने ऑप्शन आ जाता है डिलीवरी एंड इंट्राडे। तो आप इधर डिलीवरी सिलेक्ट कीजिए, उसके बाद आप नंबर ऑफ शेयर्स को एंटर कीजिए। तो सिंपली हम इधर डिलीवरी सिलेक्ट करते हैं एंड नंबर ऑफ शेयर्स इधर एंटर करते हैं, फॉर एग्जाम्पल वन, ठीक है। तो इधर से आप देख सकते हो अगर आपको थोड़े नीचे स्क्रॉल करना है, स्मार्ट ऑर्डर्स के ऊपर क्लिक करना है, तो इधर से आप देख सकते हो आपके सामने ऑप्शन आ गया है जो कि है क्रिएट जीटीटी। तो दो प्रोसेस के माध्यम से आप GTT Order को प्लेस कर सकते हो। एंड इधर आपके सामने एक बॉक्स ओपन हो गया है। अगर आप इस बॉक्स पे क्लिक करते हो इसका मतलब ये है कि आपके अकाउंट्स में फंड्स नहीं है, आप Angel one में पैसे ले रहे हो, ठीक है, वो भी इंटरेस्ट के ऊपर जो कि है पे ट्वेंटी परसेंट इंटरेस्ट, ठीक है। तो ये बॉक्स पे आप मत क्लिक कीजिए। तो मेरा राय जो है, अगर आपके फंड्स, अगर आपके अकाउंट में फंड्स नहीं है फिर भी आप ट्रेड मत कीजिए, लेकिन Angel one की तरफ से जो पैसे दिया जाता है उसके ऊपर इंटरेस्ट काफ़ी ज़्यादा लेते हैं, तो आप ऐसे इंटरेस्ट में पैसा लेके, ठीक है, ट्रेड मत कीजिए। तो इधर आप देख सकते हो क्रिएट जीटीटी के ऊपर हमें क्या करना है, सिंपली हमें क्रिएट जीटीटी के ऊपर क्लिक करना है। तो इधर आप देख सकते हो आपके सामने trigger price and limit price का ऑप्शन आ गया है। एंड जैसे कि आप देख सकते हो एसबीआई बैंक का शेयर प्राइस चल रहा है फाइव हंड्रेड सिक्सटी नाइन पे। तो आप चाहते हो कि एसबीआई बैंक का शेयर प्राइस और थोड़े नीचे आए, मान लो कि फाइव हंड्रेड सिक्सटी सिक्स पाए, तब आप इस शेयर्स को बाय करना चाहते हो। तो ट्रिगर प्राइस पे आप फाइव सिक्सटी सिक्स एंटर करोगे और लिमिट प्राइस जो है आप इधर ट्रिगर प्राइस के सिमिलर भी रख सकते हो या फिर आपको ट्रिगर प्राइस से ज़्यादा रखना होगा, ठीक है। लिमिट प्राइस जो होता है ये ट्रिगर प्राइस से आपको कम नहीं रखना है। तो सिंपली हम इधर ट्रिगर प्राइस पे इधर एंटर करते हैं फाइव सिक्सटी सिक्स एंड नियरेस्ट में आप देख सकते हो आपके सामने परसेंटेज शो कर रहा है, तो हम इधर सेट कर देंगे। उसके बाद लिमिट प्राइस पे हम एंटर करेंगे फाइव हंड्रेड सिक्सटी सेवन।
तो ये जो limit price and trigger price ये हमने एंटर किया, इसका मतलब ये है कि मान लो कि एसबीआई बैंक का शेयर प्राइस 566 पे टच नहीं करते हैं, ठीक है, 566.50 या फिर 65 पे आते हैं, तो क्या होगा, आपका जो ये ऑर्डर है ये प्लेस नहीं होगा। तो ये थोड़ा हमें डिस्टेंस में रख के एंटर करना चाहिए। अगर आप सिमिलर रखते हो तो क्या होगा, कभी-कभी ये होता है कि मार्केट बहुत क्विकली नीचे मूवमेंट करता है एंड ट्रिगर प्राइस को ब्रेक करके नीचे की तरफ आते हैं, तो ऐसे कंडीशन में आपका प्लेस नहीं होगा। या फिर आपके जो ट्रिगर प्राइस हमने एंटर किया 565, इसी प्राइस में मार्केट आया नहीं, उसके नियरेस्ट में आया, फिर भी आपका जो ये ऑर्डर है प्लेस नहीं होगा। तो ये जो लिमिट प्राइस है, लिमिट प्राइस आपको थोड़े डिस्टेंस में रखना है कि मान लो कि एसबीआई बैंक का शेयर प्राइस 566 एंड 567 के बीच में आते हैं तो आपका जो ये ऑर्डर है ये प्लेस हो जाएगा, इसलिए आपको थोड़े डिस्टेंस देख कर रखना होता है। तो सिंपली आप नीचे देख सकते हो मार्जिन रिक्वायर्ड कि आपका कितना मार्जिन लग रहा है एंड उसके बाद आप चार्जेस पे भी क्लिक करके आप अपना चार्जेस को देख सकते हो। एंड जैसे कि आप देख सकते हो अवेलेबल कैश मेरे इधर नहीं है, जीरो जीरो है, तो इधर आपका आपके फंड्स में पैसा नहीं है, ठीक है। अगर आपके अकाउंट्स में फंड्स नहीं है फिर भी आप GTT Order को प्लेस कर सकते हो, लेकिन मार्केट अगर आपके ट्रिगर प्राइस के पास चले आते हैं, इसलिए आपके अकाउंट्स में फंड्स होना बहुत ज़रूरी है। एंड ये जो चार्जेस लिखा हुआ है, अगर आप इस चार्जेस के ऊपर क्लिक करते हो तो इधर से आपको पता चलेगा कि आपका कितना चार्जेस लग रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो आपका जो चार्जेस लग रहा है ये है 0.68 रुपीज़ आपका लग रहा है, ठीक है। तो इधर से आप अपना चार्जेस को भी देख सकते हो। तो सिंपली हमें क्या करना है, इस क्रिएट जीटीटी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्या करना है, कंफर्म करना है। तो आपका जो ये ऑर्डर सेक्शन है, ऑर्डर सेक्शन में जीटीटी का ऑप्शन है, इस जीटीटी के नीचे आपका ये ऑर्डर्स दिखाएगा। तो इधर आप देख सकते हो आपके ऑर्डर्स जो है आपके ऑर्डर्स पेंडिंग्स में है। एंड इधर आप देख सकते हो जो एसबीआई बैंक का शेयर प्राइस आपने बाय किया 566 पे, ठीक है, तो ये पेंडिंग में है। एंड एक्सपायरी में आप देख सकते हो जो कि है 19 अक्टूबर 2024। तो ये ऑर्डर जो मैंने लगाया, ठीक है, ये 19 अक्टूबर को लगाया, इसलिए नेक्स्ट या 19 अक्टूबर तक मेरे ये ऑर्डर वैलिड रहेगा। तो इधर से आप क्या कर सकते हो, आपको सिंपली इस ऑर्डर्स के ऊपर क्लिक करना है। क्लिक करने से आप नीचे देख सकते हो आपके सामने ऑप्शन आ गया है कि cancels order and edit order. तो इधर से आप इस अपने ये ऑर्डर को एडिट भी कर सकते हो एंड आप कैंसिल भी कर सकते हो। तो अगर हम सिंपली इस एडिट ऑर्डर के ऊपर क्लिक करते हैं तो इधर से आप अपना जो ऑर्डर है इसको एडिट कर सकते हो, नंबर ऑफ शेयर्स को आप चेंज कर सकते हो और भी ज़्यादा दे सकते हो या फिर कम भी दे सकते हो, ठीक है। एंड उसके बाद trigger price and limit price को भी आप चेंज कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल ट्रिगर प्राइस हमें इधर अभी एंटर करना है 565, ओके, तो हमें इधर एंटर करना है 565 एंड लिमिट प्राइस पे हमें एंटर करना है 566, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, इसको कंफर्म करना है। तो आप देख सकते हो आपका जो ये ऑर्डर है ये एडिट हो गया है एंड 565 पे ये बाइंग ऑर्डर लग गया है, प्लेस हो गया है।
तो इधर अगर आपको कैंसिल करना है तो सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक करना है एंड कैंसिल ऑर्डर के ऊपर अगर आप क्लिक करते हो तो उसके बाद आपको येस करना है। तो जैसे कि आप देख सकते हो ये GTT Order कैंसिल हो गया है। तो इतने सिंपल तरीकों से आप GTT Order को प्लेस कर सकते हो। तो एक बात मैंने आपको कहा है कि आप जो ये GTT Order आप सेल साइड में भी लगा सकते हो, लेकिन इसमें आपका पोजीशन होना चाहिए था। मतलब मान लो कि बहुत दिन पहले आपने कोई शेयर्स को बाय करके रखा है, ये आपके होल्डिंग्स में है, तो आप उसको सेल करना चाहते हो, तो इसलिए क्या करोगे आप उसमें भी GTT Order को प्लेस कर सकते हो। लेकिन मेरे इधर फ़िलहाल पोजीशन में कोई ऑर्डर्स नहीं है, ठीक है, मैंने कोई शेयर्स को बाय करके नहीं रखा है इसलिए पोजीशन में नहीं दिखा रहा है। लेकिन अगर आप बहुत दिन पहले कोई शेयर्स को बाय करके रखा हो, आप सेल करना चाहते हो, तो उसमें भी आप GTT Order को प्लेस कर सकते हो।
सो आई होप कि ये video आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल रहेगा। अगर video हेल्पफुल रहेगा तो video को लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, और कोई भी कंफ्यूजन है तो नीचे आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। और चैनल में नए हो तो please subscribe my channel and hit the bell icon. So मिलता है नेक्स्ट ऐसे कोई लर्निंग video में, तब तक के लिए bye bye, have a good day.